हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सभी का Result Mitra पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत के भूगोल की एक लंबी श्रृंखला स्टार्ट की गई है ताकि आप क्विक रिवीजन कर सकें। पिछले दिनों मैंने अपनी वीडियोस पर इस सीरीज़ पर कुछ कमेंट्स मिले आपके, मुझे मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप सब इसे जहां पसंद कर रहे हैं तो कुछ सुझाव भी अपना दे रहे हैं। मुझे सुझाव बेहद पसंद हैं। ये मेरे लिए पत्राचार की तरह से है। आप मुझसे बातें कर रहे हो कमेंट बॉक्स में जा कर के कि सर इतना फास्ट जा रहा है या फिर आप ऐसे करके पढ़ा सकते हो। मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप कम से कम इतने जागरूक तो हो कि समझ में आ रहा है कि कौन सी चीज़ें फास्ट हैं और कौन सी चीज़ें समझ में आ रही हैं। चलिए इस क्लास में मैं कोशिश करूंगा, क्योंकि ये क्विक रिवीजन सीरीज़ है, लेकिन फिर भी मैं कॉन्सेप्ट के साथ आपको समझाते हुए चलूँगा। ऐसे में ये भारत के भूगोल की सीरीज़ आपके लिए और बेहतर बन सकती है और सहायक हो सकती है, क्योंकि कोई भी स्टेट PCS एग्जामिनेशन हो या RO ARO का पेपर हो, आपके लिए ये भारत का भूगोल काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। मेरा नाम रहबर नवाज़ है और आप देख रहे हैं Result Mitra. तो आज की इस क्लास में हम जिस बारे में पढ़ने जा रहे हैं वो है ब्रह्मपुत्र का नदी तंत्र। ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र अपने आप में न सिर्फ उत्तर भारत के लिए बल्कि गंगा और ब्रह्मपुत्र की बेसिन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि ये ब्रह्मपुत्र नदी सिर्फ एक नदी नहीं है बल्कि उत्तर भारत यानी उत्तर पूर्व भारत के लिए जीवन दायिनी की तरह है। और नदियां अपने साथ न सिर्फ पोषक तत्व लेकर के आती हैं बल्कि बड़ी-बड़ी संस्कृति और सभ्यताओं का विकास करती हुई आई हैं। ऐसे में ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में अगर हमें पढ़ना होगा तो सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि आखिर ये ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम कहाँ से होता है। तो इसके उद्गम की अगर बात की जाए तो स्लाइड में आपको नज़र आ रहा है चेम युंगडुंग ग्लेशियर जो है ये मानसरोवर झील के पास अवस्थित है, यहाँ से ये निकलती है। और ये ब्रह्मपुत्र नदी जब तिब्बत के दक्षिणी छोर से होते हुए प्रवाहित होती है तो इसे जिस नाम से पुकारा जाता है वो है सांगपो। और फिर यहाँ पे दिहांग गार्ज के पास एक यू टर्न लेते हुए ये नदी भारत के अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है और दिबांग नाम से जानी जाती है। और इसकी सहायक नदियों की यहाँ बात करें तो लोहित और दिबांग यहाँ आकर के इससे मिल जाते हैं। फिर ये जैसे ही असम में इंटर करती है तो इसका नाम ब्रह्मपुत्र हो जाता है। अन्य सहायक नदियों की बात करें तो सुबनसिरी, मानस, तिस्ता जो कि सिक्किम से निकलती है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए कपिली, धनसिरी, लोहित और यहाँ दिबांग, दिहांग, ये सारी नदियाँ जो हैं ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी हैं। और डायरेक्ट क्वेश्चन में पूछ सकता है आपसे कि ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदियों के बारे में बताइए, तो दिहांग, दिबांग, लोहित, धनसिरी, सुबनसिरी, मानस, तिस्ता, इस सब के बारे में आपको जानना बेहद ज़रूरी हो जाता है। मानस एक ऐसी नदी है, इसी नदी क्षेत्र पर आप जानेंगे मास, मानस नेशनल पार्क भी अवस्थित है, ठीक है। ये देखिए, ये गंगा नदी तंत्र है जो यहाँ पे आकर के बांग्लादेश में यहाँ से मुख्य धारा एंटर कर जाती है और यहाँ से दूसरी धारा हुगली नदी कहलाती है, गंगा की ही वितरिका है ये। लेकिन जैसे ही ये बांग्लादेश में पहुँचती है ये पद्मा के नाम से जानी जाती है। किस नाम से जानी जाती है? पद्मा के नाम से जानी जाती है। वहीं ब्रह्मपुत्र नदी जैसे ही बांग्लादेश में एंटर करती है तब इसे जमुना कहा जाता है, जमुना। और इन दोनों के मिल जाने के बाद ये पूरी श्रृंखला मेघना कहलाती है और ये मेघना नदी फाइनली बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। अब इसी के बारे में हमें इसके फैक्ट्स के बारे में जानना है और विस्तार से अगर देखें तो यहाँ देखिए आपको कई सारी नदियाँ दिखेंगी। सियांग दिख रही है, बूढ़ी दिहांग दिख रही है, यहाँ पे देखिए आपको ये दिखेगी एक, यहाँ धनसिरी दिखेगी, यहाँ कपिली दिखेगी, यहाँ कोलांग दिखेगी। और देखिए ये पूरा ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र है और ये ब्रह्मपुत्र नदी का पूरा बेसिन इलाका है। बेसिन कहते हैं वो नदी जो मुख्य धारा के साथ साथ सहायक उसकी जो नदियां हैं वो पूरा मिला करके उसकी द्रोणी बनाती हैं और ये पूरी द्रोणी कहलाती है नदी बेसिन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस महत्वपूर्ण नदी के बारे में जिसे ब्रह्मपुत्र नदी कहते हैं। ब्रह्मपुत्र नदी बड़ी नदियों में से एक मानी जाती है भारत की और इसका उद्गम कैलाश पर्वत श्रेणी में अवस्थित मानसरोवर झील के निकट चेमयांगडुंग हिमनद से हुआ है। मैंने अभी ये जो बोला चेमायांगडुंग, तो मुझे चाइनीज़ मत समझ लीजिएगा, मैं भी भारतीय ही हूँ, ये उस ग्लेशियर का नाम है। यहाँ से पूर्व दिशा में बहती हुई दक्षिण तिब्बत के समतल मैदानों में लगभग 1200 किलोमीटर दूरी तय करने के बाद यह सांगपो के नाम से जानी जाती है। <clears throat> अब ये सांगपो के नाम से जो जानी जा रही है, इस नदी के बारे में UPPSC ने भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है कि ब्रह्मपुत्र नदी को और किन नामों से जाना जाता है, तो तिब्बत में इसे सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है, ठीक है।
इसकी कुल लंबाई की बात करें तो ये 2900 किलोमीटर है, ठीक है, लेकिन भारत में इसकी लंबाई 916 किलोमीटर है। यह दुनिया की पंद्रहवीं सबसे लंबी नदियों में गिनी जाती है तथा पानी के बहने के मामले में यह दुनिया की नौवीं नौवीं सबसे बड़ी क्या है, नदी है, ठीक है। ये फैक्ट नोट करते चलिएगा, अगर आप नोट्स बनाते हैं हमारे वीडियोस देख करके तो आपको ज़्यादा बेहतर लगेगा और आप क्विक रिवीजन कर पाओगे। ब्रह्मपुत्र नदी पूर्व की ओर 1100 किलोमीटर तक मुख्य हिमालय श्रेणी के समानांतर बहती हुई दक्षिण की ओर तीव्र मोड़ बनाते हुए मध्य हिमालय में नामचा पर्वत के निकट एक गहरी कंदरा का निर्माण करती है। यहाँ देखिए, ये देखिए, यहाँ से ये एंट्री ले रही है और यहाँ गहरे गॉर्ज का निर्माण करती है, खड्ड का, और फिर ये भारत में इंटर कर जाती है इसकी मुख्य धारा, ठीक है। और यहाँ इसे दिहांग के नाम से जाना जाता है, ठीक है, दिहांग के नाम से। दक्षिण पश्चिम दिशा में बहते हुए इसके बाएं तट पर इसकी मुख्य सहायक नदी दिबांग और लोहित आकर के मिलते हैं। यहाँ देखिए दिबांग और लोहित। इसके बाद यह नदी असम, ये असम है, असम में ब्रह्मपुत्र के नाम से जानी जाती है। यहाँ से देखिए यहाँ एंट्री कर रही है असम में और फिर फाइनली ये कहला रही है क्या, ब्रह्मपुत्र रिवर कहला रही है, ठीक है। 750 किलोमीटर असम में घाटी के तहत यह बहती है और बांग्लादेश में प्रवेश करती है। बांग्लादेश में तिस्ता नदी से मिलने के बाद यह जमुना के नाम से जानी जाती है और तिस्ता नदी, ये देखिए, इसका उद्गम होता है सिक्किम से और ये वेस्ट बंगाल में होते हुए बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी से आकर के मिल जाती है और ये जमुना कहलाती है। क्या कहलाती है? जमुना नदी। अंत में पद्मा नदी के साथ, यानी पद्मा नदी कौन, कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। अभी बताया मैंने आपको स्टार्टिंग में पद्मा नदी क्या है। पद्मा नदी के साथ मिलकर यह मेघना कहलाती है तथा बंगाल की खाड़ी में सुंदरवन का डेल्टा बनाते हुए समुद्र में मिल जाती है। यहाँ देखिए ये बांग्लादेश है और ये नीचे वाला इलाका पूरा सुंदरवन डेल्टा का है। क्या आप में से कोई मुझे बता सकता है कमेंट बॉक्स में जा कर के कि आखिर डेल्टा का निर्माण कैसे होता है और ये डेल्टा क्षेत्र जो है सुंदरवन, ये क्यों सुंदरवन के नाम से जाना जाता है? मैं पिछली वीडियो में आपको बहुत विस्तार से बता चुका हूँ, उम्मीद है आप समझ रहे होंगे, आपको याद आ रहा होगा अगर तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा।
ब्रह्मपुत्र की उत्तरी सहायक नदियों में देखिए सुबनसिरी, ये देखिए उत्तरी सुबनसिरी, कामेंग, कामेंग देखिए दिखेगा आपको यहीं कहीं, यहीं पे एक छोटी सी नदी है कामेंग, ठीक है। फिर उसके बाद धनसिरी, धनसिरी देखिए, धनसिरी भी दिखेगी आपको यहीं पे कहीं, सुबनसिरी, धनसिरी, ये सभी, ये देखिए पूरी बूढ़ी दिहांग है यहाँ पे, कोलांग है, कोपली है, या कंपली बोलते हैं इसको, धनसिरी बोलते हैं, बूढ़ी दिहांग बोलते हैं, ये दक्षिण से मिलती है। फिर देखिए मानस है, मानसिक लिखा है, इसको काट दीजिएगा, मानस है और तीस्ता है। यहाँ देखिए ये तीस्ता नदी है, उत्तर से मिल रही है, और यहाँ देखिए मानस मिल रही है, यहाँ संकोश नदी मिल रही है, यहाँ देखिए आपका आ, बरनाडी लिखा हुआ है, बरनाडी नदी है ये, ठीक है। ऐसी कई सारी ये नदी तंत्र जो है ब्रह्मपुत्र नदी श्रृंखला को बनाती है। ब्रह्मपुत्र नदी अपना मार्ग परिवर्तन करने तथा तटीय अपरदन के लिए प्रमुख रूप से जानी जाती है, क्योंकि यह अपने अधिग्रहण क्षेत्र में जल का अत्यधिक ग्रहण करती है तथा भारी वर्षा के कारण इसमें अवसाद बहकर आ जाते हैं, जिससे बाढ़ की समस्या बनी रहती है। ऐसा कैसे होता है? अब देखिए एक ये नदी घाटी है, इससे नदी होकर के प्रवाहित हो रही है और हम जानते हैं कि इस क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा होती है, विश्व की सर्वाधिक वर्षा पाई जाती है। ऐसे में जहाँ बारिश होगा किनारे तटों पर, तो ऊपर से निच्छालित होकर के मिट्टी धीरे-धीरे अपना रास्ता बना के नालियों द्वारा, बड़े-बड़े नहरों द्वारा यहाँ नदी में आएगा और उसके साथ ये गाद, ये मिट्टी, ये कंकड़ आएंगे और फिर धीरे-धीरे क्या होंगे, ये इसकी घाटी में नीचे बैठते चले जाएंगे। यानी जो इसकी फ्लो करने का रास्ता इतना बड़ा था, वो गाद भर जाने के बाद क्या होगा, इतना बड़ा हो जाएगा। पानी का जलस्तर तो उतना ही है और साथ ही साथ बारिश हो जाने की वजह से ये जलस्तर और बढ़ जाता है। तो फिर क्या होगा, यहाँ से जल बाहर आने लगेंगे और यह क्षेत्र पूरा बाढ़ से प्रभावित हो जाएगा। इसीलिए अक्सर आपने आसाम की बाढ़ के बारे में, फ्लड रीजन के बारे में पढ़ा होगा। प्रत्येक वर्ष यहाँ भी बाढ़ की समस्या बनी रहती है। इस नदी के मार्ग में बड़े-बड़े द्वीप भी पाए जाते हैं, जैसे यहाँ पे माजुली, माजुली लिखा हुआ है, ये मछली हो गया है, इसको सही कर लीजिएगा। माजुली विश्व का सर्वाधिक बड़ा नदी द्वीप है जो ब्रह्मपुत्र नदी के बीच में अवस्थित है, ठीक है। लोहित नदी पूर्वी तिब्बत की जायलछू पर्वत से निकलती है तथा यह अरुणाचल प्रदेश और असम में प्रवाहित होती है। यहाँ देखिए लोहित नदी थी यहाँ पे।
अब बात करें सुबनसिरी नदी की, तो सुबनसिरी एक पूर्ववर्ती नदी है। पूर्ववर्ती का मतलब क्या होता है सर? पूर्ववर्ती का मतलब होता है ऐसी नदी जो पहले से अवस्थित थी लेकिन अचानक किसी काल में बीच में पर्वत आ गया तो फिर वो पर्वत को काट छांट देती है और काट छांटने के बाद वापस से अपना रास्ता बनाती है जिस रास्ते से वो बहती है, तो उसको कहते हैं पूर्ववर्ती नदी। ठीक है, तो यह तिब-, ये जो है पूर्ववर्ती नदी है सुबनसिरी, जिसका उद्गम क्षेत्र तिब्बत में है। यह नदी असम, अरुणाचल प्रदेश और तिब्बत क्षेत्र से होकर प्रवाहित होती है। ठीक है, अब बात संकोश नदी की। यहाँ देखिए, यहाँ पे संकोश नदी थी, ठीक है, इस क्षेत्र में संकोश नदी था, यहाँ पे आपने पिछली स्लाइड में देखा। यह नदी उत्तरी भूटान से उत्पन्न होती है तथा असम पश्चिम बंगाल के बीच सीमा बनाते हुए असम और बांग्लादेश की सीमा के निकट ब्रह्मपुत्र नदी से जाकर मिल जाती है। अब बात करते हैं तिस्ता नदी की। ये देखिए, ये तिस्ता नदी यहाँ से निकल रही है, ये आ रही है, ठीक है, तिस्ता नदी दिख रहा है आपको, ये आएगी और ऐसे यहाँ पे मिल जाती है। ब्रह्मपुत्र के दाहिनी तट की प्रमुख सहायक नदी है यह, जो तिब्बत के नितामू झील से निकलती है तथा रंगपुर ज़िले में ब्रह्मपुत्र से मिल जाती है। यह दार्जिलिंग के पहाड़ियों में नदी प्रवाह के साथ एक विशाल गार्ज का निर्माण भी करती है। गार्ज किसे कहते हैं और कैनियन किसे करते हैं? देखिए, ये अगर बहुत पतली नदी घाटी है, पर्वतों को पर्वतों को काट करके बना रही है, तो ये कहलाती है आपकी कैनियन, कैनियन। और यही थोड़ा सा बड़ा वी आकार की घाटी हो जाती है, वी आकार की घाटी, तो ये कहलाती है गार्ज। ठीक है, गार्ज। ये कुछ और नहीं, नदियों के द्वारा चट्टानों को काटे गए क्रम का क्या है, उदाहरण है। इस नदी के तट पर ही क्या है, जलपाईगुड़ी शहर अवस्थित है असम राज्य का। रंगित नदी सिक्किम में अवस्थित इस नदी में बड़ी संख्या में छिपरिकाएँ पाई जाती हैं। छिपरिकाएँ का मतलब क्या होता है, यानी ये नदी का प्रवाह है और इस नदी की प्रवाह में उत्कल प्रवण दिखा, यानी ऊपर नीचे ऊपर नीचे। ऐसा क्यों? क्योंकि इसकी जो ढाल होगी घाटी की, नीचे का स्ट्रक्चर भी ऐसा ही होगा, तो नदी भी ऐसे ही उछलती कूदती हुई प्रवाहित होती है। बीच में कंकड़ पत्थर ज़्यादा होते हैं, इसलिए नदियाँ जो हैं छिपरिकाएँ बनाती हैं। ठीक है, ये नदी पूरे विश्व में जल क्रीड़ा हेतु काफ़ी विख्यात है, यानी नदियों का प्रयोग पर्यटन के साथ साथ खेल कूद के लिए भी किया जाता है। रिवर राफ्टिंग तो आप जानते ही होंगे।
मानस नदी तिब्बत से निकलने वाली नदियों में यह नदी भी एक पूर्ववर्ती नदी है। अभी मैंने बताया पूर्ववर्ती नदी क्या होती है, जो बृहत हिमालय में एक महान खड्ड का निर्माण करती है, गार्ज का निर्माण करते हुए भारत में प्रवेश करती है और मैदानी क्षेत्र में प्रवाहित होते हुए यह नदी ब्रह्मपुत्र में जाकर मिल जाती है। ठीक है, मानस नदी ये देखिए ये आकर के मिल गई। यहाँ संकोश नदी है, ठीक है, यहाँ आपकी धरला नदी है, ये है तिस्ता नदी, यहाँ पे गंगा नदी आके मिल रही है। ठीक है, यहाँ पे देखिए कोपोली नदी है, फिर यहाँ पे आप दीकू है, बूढ़ी दियांग है, लोहित है, दिबांग है, यहाँ सुबनसिरी है। ठीक है, ये सारी नदियाँ क्या हैं, ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी हैं और इसी मानस नदी के पास ही अवस्थित है आपका Manas national park. Manas national park. Manas national park किसके लिए फेमस है मुझे ज़रा ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एक और पार्क है, बताइए उसके बारे में जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में शामिल है, कौन है वो, क्या आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आसाम में काफ़ी फेमस है और एक सींग वाले गेंडे के लिए जाना जाता है। अब बात सुबनसिरी नदी की, यह भी ब्रह्मपुत्र की एक बड़ी सहायक नदी है। हिमालय क्षेत्र में इस नदी का मार्ग काफ़ी लंबा है। पर्वतों से निकलने के पश्चात, यहाँ पश्चात होगा, पश्चात यह असम, असम के मैदान में 160 किलोमीटर की दूरी तय करने के पश्चात लखीमपुर के समीप ब्रह्मपुत्र नदी से जाकर के मिल जाती है। ये देखिए सुबनसिरी लखीमपुर जो ज़िला है वहाँ जाके मिल जाती है। फिर है धनसिरी नदी। यह नदी नागालैंड में स्थित लेसन पर्वत चोटी से निकलती है, ठीक है, और नागालैंड के दीमापुर और असम के गोलाघाट ज़िले में लगभग तीन सौ बावन किलोमीटर की प्रवाह के बाद यह ब्रह्मपुत्र नदी में मिल जाती है, धनसिरी नदी। ठीक है, यहाँ देखिए ये है आपकी धनसिरी नदी। बराक नदी, यह नदी नागालैंड में माउंट जयपुर, माउंट जयपुर नहीं है ये जयपा कहते हैं इसको, से निकलकर मणिपुर में दक्षिणी छोर की ओर प्रवाहित होती हुई ढाका में पद्मा नदी से मिल जाती है। बांग्लादेश में इसे सुरमा नदी के नाम से भी जाना जाता है। इसी नदी बेसिन पर मानसिनराम, चेरापूंजी जैसे पर्वतीय क्षेत्र अवस्थित हैं जहां विश्व की सर्वाधिक वर्षा होती है। ठीक है, ये देखिए यहाँ गारो खासी जैंतिया वाले क्षेत्र हैं, गारो खासी जैंतिया, ठीक है, और इसी खासी की पहाड़ी पर जो मेघालय में है चेरापूंजी और मानसिनराम पाए जाते हैं जहाँ विश्व की सर्वाधिक वर्षा होती है।
अब बात प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र की। प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र अपने आप में एक विविधतापूर्ण अपवाह तंत्र है। जहां यहाँ पर भ्रंश घाटी से बहने वाली नदियां मिलती हैं तो वहीं कुछ सदानीरा मिलती हैं और कुछ वर्षा जल पर आधारित नदियां हैं। इन नदियों के क्रम में इसके पूर्व ढाल पर बहने वाली नदियां जहां डेल्टा का निर्माण करती हैं, वहीं पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली नदियां एस्चुरी यानी ज्वार नदमुख बनाती हैं। अब ये एस्चुरी क्या है, ये डेल्टा क्या है, इनके फ़ायदे क्या हैं, यह क्षेत्र कैसे महत्वपूर्ण है, इन सब के बारे में हम अगली स्लाइड में देखेंगे। तो देखिए, प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र हिमालय अपवाह तंत्र से काफ़ी, ये अपवाह तंत्र है, हिमालय अपवाह तंत्र से काफ़ी प्राचीन है। यह बात नदियों के प्रौढ़ा अवस्था और नदी घाटियों की चौड़ाई और उथले होने से काफ़ी स्पष्ट हो जाता है। कैसे? क्योंकि देखिए, जब नदी अपने युवा अवस्था में होती है ना, तो वो वी आकार की घाटी बनाती है, लेकिन जब वो जैसे जैसे प्रौढ़ा अवस्था में हो जाती है तो वो गहराई में, गहराई में यहाँ पे काट छाट ना करके अपने किनारी क्षेत्रों में, किनारे के तटीय क्षेत्रों में काट छाट करती है और फाइनली चुपचाप प्रवाहित होते रहती है। ठीक है, इस वजह से कहा जाता है प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र जो है हिमालय के अपवाह तंत्र से काफ़ी पुराना है, क्योंकि इसका निर्माण गोंडवाना लैंड के ज़माने से ही हुआ है। ठीक है, पश्चिमी घाट अरब सागर में गिरने वाली छोटी नदियों तथा बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों के मध्य जल विभाजक की तरह कार्य करता है। यानी ये जो पश्चिमी घाट पर्वत है, यहाँ देखिए पश्चिमी घाट पर्वत सूरत से शुरू होकर के कर्नाटक, गोवा, फिर केरल और तमिलनाडु तक अवस्थित है, नीलगिरी की पहाड़ियों तक और नीचे कार्डमम की पहाड़ियों तक जाता है, जिसे इलायची की पहाड़ियाँ भी कहते हैं। ये जल विभाजक का काम करता है, यानी यहाँ से कुछ नदियाँ ऐसे इधर प्रवाहित हो रही हैं छोटी, और बाकी यहाँ से निकलने वाली नदियाँ पूर्व की तरफ प्रवाहित हो रही हैं। ये पूर्व की तरफ ही प्रवाहित क्यों हो रही हैं, ये क्या आपके मन में सवाल उठता है? सवाल का जवाब आपको नेक्स्ट स्लाइड में मैं देता हूँ। प्रायद्वीप के उत्तरी भाग से निकलने वाली नदियों में चंबल, काली सिंध, केन, बेतवा, सोन नदियाँ गंगा नदी तंत्र के ही भाग हैं, यानी ये गंगा नदी तंत्र के उपसहायक नदियां हैं। उपसहायक नदियां क्या होती हैं? जैसे मान लो ये एक मेन नदी है, यहाँ से आकर के ये दूसरी नदी मिल रही है, और दूसरी नदी जो मिल रही है उसकी भी तो कुछ ट्रिब्यूटरी होंगी, सहायक होंगी, <clears throat> तो ये कहलाएंगी इस मुख्य नदी की उपसहायक नदी कहलाएंगी। ठीक है, अब प्रायद्वीपीय भारत के प्रमुख नदी तंत्र में महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदी तंत्र सम्मिलित है। इस क्षेत्र की नदियों ने कम ऊर्ध्वाधर अपरदन तथा अधिक क्षैतिज अपरदन के कारण पतली और चौड़ी घाटियों का निर्माण किया है। ऊर्ध्वाधर अपरदन क्या होता है और अधिक क्षैतिज अपरदन क्या होता है? कम ऊर्ध्वाधर यानी यहाँ नीचे अपरदन कम हो रहा है, क्षैतिज अपरदन यानी यहाँ किनारे किनारे पे ज़्यादा अपरदन कर रही हैं और नदियाँ काफ़ी चौड़ी हो गई हैं, ठीक है। इन नदियों में विसर्पों का अभाव होता है। विसर्पों का मतलब बार बार मोड़ नहीं मिलता है इन नदियों में, ठीक है, क्योंकि इनके मार्ग लगभग निश्चित हो चुके हैं। और साथ ही साथ इसका कारण यह भी है कि यह पूरा इलाका क्या है, पठारी क्षेत्र है, चट्टानी क्षेत्र है, इसलिए मार्ग बदल ही नहीं सकते हैं। और जो ऊपर की नदियां हैं भारत के, उत्तरी भारत के मैदानी क्षेत्रों से बहती हैं, तो मैदान को काट छांट सकती हैं, पर्वत को कितना ही काट छांट पाएंगे। प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र का विकास कैसे हुआ, इसके बारे में अगर जानें तो प्राचीन काल की तीन प्रमुख भूगर्भिक घटनाओं ने प्रायद्वीपीय भारत के अपवाह तंत्र को विकसित किया है। कौन सी वो घटनाएं हैं भाई? टर्शियरी काल के दौरान प्रायद्वीपीय भारत के पश्चिमी भाग का धसाव हो गया था, जिसके कारण यह भाग समुद्र के नीचे चला गया। ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन जिसमें मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि यहाँ द्वारका नामक शहर भी डूब गया और ऐसे ये पूरा नीचे चला गया, जिस वजह से यहाँ पे अच्छे बंदरगाह बन सके हैं, ठीक है। हिमालय पर्वत में होने वाले उत्थान के कारण प्रायद्वीपीय खंड के उत्तरी भाग का अवतलन हुआ, जिसके परिणाम स्वरूप कई सारी भ्रंश द्रोणियों का निर्माण हुआ। जैसे भ्रंश पैदा हो गए। भ्रंश का मतलब क्या होता है, ये देखिए, ये दो स्थलखंड हैं, एक ही थे लेकिन बीच में यहाँ पे दरार पैदा हुआ और दरार पैदा होने के बाद ये बीच का स्थान नीचे धंस गया, नीचे धंस गया, तो ये भ्रंश घाटी कहलाती है, रिफ्ट वैली, भ्रंश घाटी, ठीक है। टर्शियरी काल में ही प्रायद्वीपीय खंड उत्तर पश्चिम दिशा से दक्षिण पूर्व दिशा की ओर एक मंद ढाल वाला ढाल का निर्माण हुआ। ये देखिए, ये जो पश्चिमी घाट पर्वत है ना, यहाँ से ऊपर की जो ढाल है ये ऐसे है दक्षिण से उत्तर की तरफ, लेकिन ये पूरा जो पोर्शन आप देख रहे हैं त्रिभुज वाला, इसकी जो ढाल हो गई ये उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम, सॉरी उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर हो गई। देखिए, तभी ये नदियां सभी ऐसे प्रवाहित होने लगी हैं पूर्व की ओर, ठीक है, कि उनकी इन पठारों का ढाल ही जो है आपकी उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर हो गया, ठीक है।
प्रायद्वीपीय नदी तंत्र की प्रमुख विशेषताओं की अगर बात करें तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। इस क्षेत्र की नदियां एक निश्चित मार्ग पर प्रवाहित होती हैं। क्यों प्रवाहित होती हैं अभी मैंने बताया आपको, क्योंकि ये पठारी क्षेत्र है और यहाँ ज़्यादा काट छाट नदियाँ नहीं कर सकती हैं, ठीक है। अब इसकी बात करें कि ये विसर्पों का निर्माण नहीं करती हैं, तो अभी मैंने आपको बताया कि विसर्पों के निर्माण न करने का कारण क्या है, क्योंकि यहाँ मैदानी क्षेत्र नहीं अवस्थित है। ये बारहमासी भी नहीं है क्योंकि ये बहुत ऊंचे पर्वत नहीं है यहाँ पे कोई, ये पठारी छोटी मोटी पहाड़ियाँ हैं, इस पे बहुत ग्लेशियर्स तो पाए नहीं जाते हैं, ठीक है। और ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में आते हैं सारे। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र क्या होता है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र का मतलब होता है कि पृथ्वी पर साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ अक्षांश और साढ़े तेईस डिग्री साउथ अक्षांश जो है इनके बीच के क्षेत्र को कहते हैं ट्रॉपिकल जोन, जहां सूर्य की किरणें लगातार वर्ष भर पड़ती रहती हैं, ठीक है। और यहाँ सबसे गर्मी वाले क्षेत्र होते हैं, इस वजह से यहाँ ग्लेशियर तो मिलेगा नहीं, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो ये भ्रंश घाटियाँ हैं, भ्रंश घाटियाँ से बहने वाली नदियाँ जो हैं डेल्टा का निर्माण नहीं करती। ऐसा क्यों? क्योंकि जब भ्रंश घाटी से बह रही हैं और इनका मार्ग निश्चित है, इनमें ज़्यादा काट छाट नहीं हो रहा है, तो अपने साथ ये सेडिमेंट्स कैसे लेके आएंगी, अवसाद कैसे लेके आएंगी, इसलिए इसका निर्माण ना करके डायरेक्ट समुद्री पानी से जहाँ ये मीठा जल मिलता है वो क्षेत्र क्या होता है, एक एस्चुरी ज्वार नदमुख की तरह हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर मछली उत्पादन अच्छा होता है, यहाँ बायोडाइवर्सिटी अच्छी होती है, ठीक है। प्रायद्वीपीय भारत बहुत ही प्राचीन भूभाग है, इसलिए इस क्षेत्र की नदियाँ वृद्धावस्था में हैं, जो मुख्यतः वृक्षाकृत अपवाह तंत्र और आर्य अपवाह तंत्र पाया जाता है। यहाँ कुछ नदियों में आर्य अपवाह तंत्र है, कुछ में वृक्षाकृत। हम नेक्स्ट वीडियो में जब बनाएंगे तो आपको जो ये अपवाह प्रतिरूप है इसके बारे में भी विस्तार से समझाएंगे। दक्षिण भारत की सभी नदियां अपने आधार तल पर पहुंच चुकी हैं, यानी इससे ज़्यादा आप काट छाट वो नहीं कर पाएंगी, जिनके कारण अपनी घाटियों का वह लंबवत काटने की क्षमता लगभग उनके अंदर समाप्त हो चुकी है, ठीक है। देखिए ऐसे ही नदियां क्या करती हैं, यहाँ जैसे काट छाट रही है नदी, बीच में पर्वत पड़े तो काट छाट करके अपनी क्या बना रही है, तो ये क्या कहलाएगा, घाटी कहलाएगी। देखिए ये यू आकार की घाटी है, ये लंबी चौड़ी द्रोणी बना रही है अपनी, ठीक है। नर्मदा और तापी नदियाँ पठार की ढाल, यहाँ पठार की ढाल का अनुसरण न करते हुए भ्रंश घाटियों से होकर के प्रवाहित होती हैं। कैसे? देखिए ये जो नर्मदा नदी है, नीचे सतपुड़ा रेंज है, ऊपर विंध्यन रेंज पर्वत है और बीच का जो ये हिस्सा है वो धंस गया है और भ्रंश का निर्माण हो गया है, तो वहीं से प्रवाहित होती हैं। ये मुख्यतः वर्षा के जल से ही इनको जल प्राप्त होता है, अन्यथा इनका जल कम हो जाता है। ठीक है, अरब सागर में जाकर के यह मिल जाती हैं। अन्य नदियां पूर्व में बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिरती हैं, जैसे स्वर्णरेखा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, पालार, ठीक है, कावेरी, वैगई दक्षिण भारत के अपवाह तंत्र की प्रमुख नदियां हैं जो पश्चिम की ओर प्रवाहित न होकर के बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे ये देखिए महानदी तंत्र है, गोदावरी तंत्र है, कृष्णा तंत्र है, यहाँ पे देखिए कावेरी तंत्र है और नीचे वैगई तंत्र पाया जाता है, यहाँ पेन्नार पाया जाता है। ठीक है, प्रायद्वीपीय भारत की प्रमुख नदियों का उद्गम मुख्यतः पश्चिमी घाट पर्वत से होता है। पश्चिमी घाट से निकलकर पूर्व की ओर प्रवाह प्रवाहित प्रवाह प्रवाहित होने वाली नदियां लंबी मार्ग का अनुसरण करती हैं तथा डेल्टा का भी निर्माण करती हैं, जैसे कावेरी, कृष्णा, गोदावरी बेसिन, यहाँ डेल्टा का निर्माण होता है। क्यों? क्योंकि एक क्षेत्र तो यहाँ बहुत चौड़ी पट्टी पाई जाती है, किसकी? तटीय मैदान की। याद करिए हमने आपको तटीय मैदान पढ़ाया था। और साथ ही साथ इसके जो अवसादीकरण है इनमें, इन नदियों में पाया जाता है, क्योंकि इधर की चट्टानें थोड़ी सी नर्म हैं, ठीक है, इसलिए थोड़ी बहुत काट छांट कर लेती हैं। प्रायद्वीपीय भारत में पूर्वी दिशा में बहने वाली नदियों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम अगर बात करें तो वह है स्वर्णरेखा नदी, फिर महानदी, फिर गोदावरी, फिर कृष्णा, फिर पेन्नार, कावेरी और वैगई। ये बिल्कुल याद कर लीजिएगा, डायरेक्ट आ जाएगा कि नॉर्थ से साउथ की तरफ प्रायद्वीपीय भारत की नदियों का सही क्रम क्या है। तो सबसे ऊपर है आपका स्वर्णरेखा नदी, फिर है आपका महानदी, फिर पड़ेगा आपका गोदावरी, फिर कृष्णा, फिर पेन्नार, फिर कावेरी। ठीक है, और अगर सहायक नदियों की बात की जाए तो सहायक नदियों की भी आप क्या करेंगे, इसमें एक अलग चार्ट बनाएंगे, क्योंकि सहायक नदियों पे डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। जैसे अगर आपसे पूछ दे कि गोदावरी नदी की सहायक नदी क्या है, तो मैंने आपको पिछली क्लास में भी बताया था, फिर बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। आपने इकॉनमी में होल प्राइस इंडेक्स पढ़ा होगा। मैं जब पढ़ता था तो मैंने क्या किया, होल प्राइस इंडेक्स को एक सब्जेक्ट को दूसरे से कोरिलेट कर देता था। अब यहाँ होल प्राइस इंडेक्स है, होल प्राइस इंडेक्स में अब मैं कहता हूँ वेन गंगा, पेन गंगा, इंद्रावती, प्राणहिता, ठीक है, ये सभी क्या हैं, गोदावरी की, गोदावरी की सहायक नदियाँ हैं। वहीं अगर हम बात करें कृष्णा की, तो कृष्णा की उसमें प्रभा आएगा, एक आएगा घाट प्रभा, माल प्रभा, माल प्रभा, फिर उसके बाद कोयना, फिर आएगा भीमा, और फिर एक प्रमुख तुंगभद्रा। तुंगभद्रा आराम से याद हो गया मुझे, ठीक है। तो ये मैंने क्विक रिवीजन किया और इसके मल्टीपल रिवीजन से ही मैंने इसे याद किया हुआ है। अमरकंटक के पठार से सोन, नर्मदा और महानदी निकलती है। सोन नदी उत्तर की ओर प्रवाहित होकर बिहार में पटना से पूर्व गंगा नदी में मिल जाती है। केरल में पूर्व की ओर प्रवाहित होने वाली नदियों में पाम्बर, भवानी और काबिनी नामक नदियां हैं, ठीक है। आज के इस वीडियो में इतना ही, लेकिन मैं एक चीज़ आपको ज़रूर बता दूंगा, वो फॉर्मूला है। ये देखिए, ये फॉर्मूला पहले लिख रहा हूँ मैं, गोकन महकता है, गोकन महकता है। ये फॉर्मूला मेरा बनाया हुआ है, मेरा ईजाद किया हुआ है। आप पूछेंगे कि सर ये गोकन महकता क्या होता है? गोकन महकता दक्षिण भारत की नदियों का सबसे बड़ी नदी से लेके सबसे छोटी नदी के लंबाई का सही क्रम है, जिसको मैंने बनाया। देखिए, सबसे बड़ी और लंबी नदी है गोदावरी, फिर कृष्णा, फिर नर्मदा, फिर महानदी, फिर उसके बाद आपका कावेरी और फिर तापी नदी। ठीक है, हो गया याद। गोकन महकता है, गोदावरी, कृष्णा, नर्मदा, महानदी, कावेरी और तापी, ये उनकी लंबाई का बढ़ते हुए नहीं घटते हुए क्रम में अरेंज किया गया है इस फॉर्मूले में। गोकन महकता है। तो आज क्लास को ख़त्म करिए, आंख बंद करिए और याद करिए, गोकन महकता है, गोकन महकता है, गोकन महकता है, गोकन महकता है। देखिएगा, भूल नहीं पाइएगा। और अभी वीडियो ख़त्म होने वाली है, क्लास आज की ये वीडियो ओवर हो रही है। ऐसे में सभी लोग, जितने लोग ये वीडियो देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में जाइए और डायरेक्ट लिखिए गोकन महकता है नवाज सर। <laughs> मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। देखते रहिए और करते रहिए Result Mitra की बातें, क्योंकि आपकी इस Result Mitra यूट्यूब चैनल पर मैं रहबर नवाज़ आपके लिए ऐसे ही लेकर आते रहूँगा शानदार वीडियो और फॉर्मूलाज। जय हिंद, जय भारत।